नमस्कार, मैं डॉक्टर रत्नेश VETERINARY HOMEOPATHY पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पशुओं के गर्भस्राव यूट्राइन डिस्चार्ज की समस्या में बहुत ही अच्छा लाभ करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में, और साथ ही जानेंगे इस मेडिसिन से जुड़े कुछ बेसिक फैक्ट, कुछ विशेष उपयोगी लक्षण, इनके उपयोग के बारे में और डोज आदि के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पशु के ब्याने के बाद की कमजोरी, पशु के ब्याने के बाद होने वाली कमजोरी की समस्या, डिस्चार्ज के कारण कमजोरी, अत्यधिक स्राव के कारण होने वाली कमजोरी में होम्योपैथिक मेडिसिन चाइना बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, ये दवा होम्योपैथिक मेडिसिन चाइना शरीर के जैविक द्रव्यों के अत्यधिक क्षय के कारण होने वाली दुर्बलता या शरीर के जैविक द्रव्यों के अत्यधिक क्षय से होने वाली समस्याओं में बहुत ही अच्छा लाभ करती है। शरीर से अत्यधिक रक्तस्राव हुआ हो, वेजाइनल डिस्चार्ज हो, यूट्राइन डिस्चार्ज हो, या इस तरह के स्राव शरीर के जैविक द्रव्यों का अत्यधिक क्षय हुआ हो, बहुत ज़्यादा मात्रा में दस्त हो गई हो, बहुत बार बार दस्त की प्रॉब्लम हो, तो इन सभी स्थितियों में जिसमें शरीर के जैविक द्रव्यों की अत्यधिक हानि हुई है, शरीर से जो फ्लूइड है वो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बाहर हो गया है, उसके साथ शरीर के जैविक रस बाहर हुए हैं, चाहे वो दस्त के रूप में हो, चाहे वो स्राव के रूप में हो, चाहे वह ब्लीडिंग या हेमरेजिक कंडीशन के कारण हो, तो इन सब तरह की स्थितियों में होम्योपैथिक मेडिसिन चाइना बहुत ही अच्छा काम करता है। चाइना का एक विशेष गुण यह है कि जो रिपीटिशन कंडीशन के रोग होते हैं, इस तरह से बार बार नहीं, लेकिन जल्दी जल्दी रिपीट होने वाले नहीं, लेकिन एक निश्चित समय अंतराल पर रिपीट होने वाले रोगों में भी इस दवा का बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। कोई बीमारी अगर एक खास समय अंतराल पे एक पार्टिकुलर टाइम के बाद हो रहा हो, या इस तरह से उसके हिस्ट्री में दोहराव बार बार नहीं, लेकिन फिर भी रिपीटिशन अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं चाइना का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल उभर कर आता है। दोस्तों, इस दवा का बेसिक ही है एक्सेसिव डिस्चार्ज।
अत्यधिक स्राव। तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर पशुओं में हो रही है, यूट्राइन डिस्चार्ज की समस्या, वेजाइनल डिस्चार्ज की समस्या या प्रसव के बाद अत्यधिक स्राव और उससे उत्पन्न कमजोरी या शारीरिक अक्षमता, तो इन सभी स्थितियों में होम्योपैथिक मेडिसिन चाइना बहुत ही अच्छा काम करती है। सामान्य रूप से इस दवा का प्रयोग दो सौ पोटेंसी में बड़े पशुओं, खासकर गाय भैंस में चाइना दो सौ लगभग पाँच से सात बूंद की मात्रा में दिन में दो बार लगभग पंद्रह से बीस दिन स्थिति और आवश्यकता अनुसार या जरूरत को देखते हुए दवा और भी चलाया जा सकता है लगभग एक से डेढ़ महीने तक। तो इन लक्षणों, खासकर पशु के ब्याने के बाद होने वाली कमजोरी, स्राव, अत्यधिक स्राव के कारण होने वाली कमजोरी या अत्यधिक डिस्चार्ज के कारण होने वाली कमजोरी, तो इन सब स्थितियों में बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। दोस्तों, होम्योपैथिक दवा की उपलब्धता, बहुत से मित्रों का ये कमेंट आता है, बहुत से मित्रों का ये प्रश्न रहता है कि दवा कैसे और कहाँ मिलेगी। अमूमन तीस एम एल की जो बोतल आती है, छोटा पैक आता है, वो लगभग सौ रुपये के अकॉर्डिंग, सौ रुपये के प्राक्स करीब करीब मिल जाता है मार्केट में, एक ठीक ठाक कंपनी का। मैं कंपनी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, प्रमोशन होता है इससे। <clears throat> फिलहाल दवा आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर, होम्योपैथिक चिकित्सक या आप ऑनलाइन सर्च करेंगे तो तमाम ऑनलाइन स्टोर पर आपको ये दवा अपने पिन कोड को डाल के आप उसकी एबिलिटी चेक कर सकते हैं। तो वो दवा आपको दो तीन दिन चार दिन के अंदर आपको उपलब्ध हो जाएगी। आने वाले किसी वीडियो में हम आपको कुछ घर में रखने योग्य कुछ छोटा एक किट नुमा वीडियो, कई दोस्तों का रिकमेंडेशन भी था, हम उसको भी देने का प्रयास करेंगे ताकि एक प्रॉपर होम किट आप तक उपलब्ध रहे, कभी ज़रूरत या स्थिति आवश्यकता अनुसार आप उसका उपयोग कर सकें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों, आशा है वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर हमारा सपोर्ट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।